राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ने भारतिय नेवी वाउशिप विंध्यगिरी को लॉंच कर दिया है। INS विंध्यगिरी को कोलकाता की गार्डन रीच शिप बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स लिमिटेड ने तैयार किया है। इस जहाज का नाम करनाटक की परवत श्रिंखला के नाम पर रखा गया है। ये एक स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल युद्ध पोत है, जिससे बराग और ब्रह्मोज जैसी घातक मिसाइलों को भी लॉंच किया जा सकता है। INS विंध्यगिरी समुद्र की लहरों पर 28 नौट्स यानि करीब 52 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से दौड सकता है। और ये करीब 6,000 तन से ज्यादा असलहा और दूसरे सामान ले जाने में सक्षम है। 150 मीटर लंबा और 37 मीटर उंचा ये युद्धपोत, दुश्मनों के जहाज, हेलिकॉप्टर या मिसाइल पर आटोमाटिकली हमला करने में सक्षम है। इस वार्शिप पर दो धुरुव हेलिकॉप्टर या दो सी किंग एम के हेलिकॉप्टर आसानी से तैनात हो सकते हैं। इस जंगी जहाज से अब नौसेना की ताकत कई गुना बढ़ गई है।